हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ का जो RD sharma का आपका चैप्टर नंबर टेन है ना, lines and angles, तो इसकी एक्सरसाइज 10.1 कराने वाली हूँ। 10.1 के हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेके फाइव तक पहले ही कर लिए हैं, उसकी वीडियो चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से कर सकते हैं। तो आज हमारे को स्टार्ट करना है क्वेश्चन नंबर सिक्स से। तो चलिए देखते हैं हम यहाँ पर। तो अगर हम अपना क्वेश्चन देखें, कह रहे two supplementary angles differ by 48 degree, find the angles. मैंने आपको जब ये एक्सरसाइज स्टार्ट कराई थी तभी बताया था कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वो एंगल्स होते हैं जिन दो एंगल्स का सम 90 डिग्री होता है, और सप्लीमेंट्री एंगल्स वो दो एंगल्स होते हैं जिन दो एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। ठीक है, तो यहाँ पर सप्लीमेंट्री एंगल्स की बात कर रहे हैं कि जो दो सप्लीमेंट्री एंगल्स है ना, उनके बीच का जो डिफरेंस है वो 48 है। तो बताओ फिर एंगल्स क्या होंगे। तो देखो, अगर मैं यहाँ पर लेट कर लूँ कि जो मेरा फर्स्ट एंगल है सप्लीमेंट में दो एंगल चाहिए ना, तो मैंने मान लिया कि जो मेरा फर्स्ट एंगल है ना वो कितना है, मेरा एक्स है। तो मैंने यहाँ लेट किया, let first angle is equals to x, तो फिर इसका सप्लीमेंट क्या होगा, its supplement is equals to 180 minus x होगा। ऐसा हमने इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर टू में सीखा था। किसी भी एंगल का सप्लीमेंट निकालना हो तो उसको 180 में से माइनस कर देना है, है ना। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कह रहा है कि इन दोनों एंगल्स का जो डिफरेंस है, दोनों एंगल्स का, तो 180 माइनस एक्स माइनस एक्स, इसका डिफरेंस जो है वो कितना है, 48 डिग्री है। क्लियर। तो ये हो गया 180 माइनस का 2x is equals to में 48 डिग्री। यहाँ आ जाएगा 180 माइनस का 48 इज इक्वल्स टू में आ जाएगा 2x। ठीक है, अब जब आप माइनस करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा 132। तो यहाँ से आपने x की वैल्यू निकाल ली तो वो आ गई 132 डिवाइडेड बाय 2, तो वो आ गई 66 डिग्री। तो इसका मतलब फर्स्ट एंगल जो था आपके पास वो यहाँ पर आपके पास आ गया 66 डिग्री, और उसका जो सप्लीमेंट था, it's supplement, वो आपके पास कितना आ जाएगा 180 माइनस का 66 डिग्री, यही आएगा ना। तो 10 में से 6 जाएगा 4, 7 में से 6 किया 1 और 1, 1 1 4 डिग्री। क्लियर। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, an angle is equal to eight times its complement. अब यहाँ कॉम्प्लीमेंट एंगल की बात कर रहे हैं, डिटरमाइन इट्स मेजर। कह रहे हैं एक एंगल है जो अपने कॉम्प्लीमेंट के आठ गुना है, तो फिर बताओ कि उसकी डिग्री कितनी होगी, मेजर मतलब डिग्री। तो सबसे पहली बात वो एंगल को आप क्या करो, एक्स मानो। तो let one angle is equals to x, तो फिर इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा।
तो its complement is equals to 90 minus x होगा, है ना। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो जो ये एंगल था वो अपने कॉम्प्लीमेंट के आठ गुना था, कॉम्प्लीमेंट तो यही है, तो उसका आठ गुना कर दिया, मतलब एट टाइम्स मल्टीप्लाई। तो यहाँ आ जाएगा सेवन ट्वेंटी माइनस का एट एक्स, इस एट एक्स को इधर ले आई तो ये आ गया nine x is equals to में सेवन ट्वेंटी। एक्स कितना आ जाएगा सेवन ट्वेंटी अपॉन में नाइन, तो एक्स आ जाएगा सेवन की टेबल, नाइन की टेबल में सेवेंटी टू एट पे आता है, तो एक्स आ गया एटी डिग्री। तो वन एंगल जो मैंने माना था वो आ गया मेरा एटी डिग्री। अब इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना हो तो its complement is equals to ninety minus eighty, तो वो आ जाएगा मेरे पास ten degree. Clear question number seven. चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट पे। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, if the angles two x minus ten degree and x minus five degree are complementary angles find x. कह रहे हैं जो ये दो एंगल्स आपको दे रखे हैं ना, ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं। तो देखो आपको पता है कि जब ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं तो इन दोनों एंगल्स का सम तो मेरा 90 डिग्री होगा ना। तो मैं सीधा सीधा यहाँ पर लिख सकती हूँ कि two x minus ten plus x minus five is equals to में 90 डिग्री। अब टू एक्स में एक्स प्लस करूँगी थ्री एक्स, माइनस टेन में माइनस फाइव प्लस करूँगी माइनस का फिफ्टीन। अब इस माइनस के फिफ्टीन को मैं उधर लेके चली गई तो प्लस का फिफ्टीन, तो थ्री एक्स कितना हो जाएगा मेरे पास यहाँ पर वन ज़ीरो फाइव। तो यहाँ से x की वैल्यू निकल जाएगी जो मुझे निकालनी है क्वेश्चन में, थ्री थ्री जा नाइन और एक फाइव, थर्टी फाइव मेरी यहाँ पर x की वैल्यू आ जाएगी degree. Clear question number eight. चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। यहाँ आपसे क्या कह रहा है, if an angle differs from its complement by ten degree find the angle. कह रहा है अगर एक एंगल अपने कॉम्प्लीमेंट से दस डिग्री डिफर करता है, मतलब उनके बीच का डिफरेंस दे रखा है, तो आपको एंगल बताना है। तो एंगल को फिर लेट करते हैं, let angle is equals to x, तो इट्स कॉम्प्लीमेंट वो क्या होगा मेरे पास 90 माइनस एक्स। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कह रहा है कि जो एंगल है वो डिफर कर रहा है अपने कॉम्प्लीमेंट से, है ना, 10 डिग्री। तो इसका मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस आपको कितना दे रखा है, यहाँ पर 10 डिग्री दे रखा है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर हम देखें तो 90 minus x minus x is equals to में 10 डिग्री, क्योंकि फ्रॉम इट्स कॉम्प्लीमेंट था तो कॉम्प्लीमेंट एंगल ये रहा और जो मेन एंगल है वो ये रहा। तो ये आ गया मेरा यहाँ पर 90 माइनस का two x is equals to ten degree.
ये आ गया मेरा 90 माइनस का 10 इज इक्वल्स टू में 2x, तो ये आ गया मेरा 80 इज इक्वल्स टू में 2x, तो x आ गया मेरे पास 40 डिग्री। मुझे एंगल बताना है, तो मेरा एंगल यहाँ पर कितना आ जाएगा, एंगल मैंने x माना था तो वो आ गया मेरा 40 डिग्री। अगर इसका कॉम्प्लीमेंट निकालूं तो इट्स कॉम्प्लीमेंट वो मेरे पास आ जाएगा 50 डिग्री, 90 में से 40 को माइनस करके। क्लियर? चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। यहाँ आपसे कह रहे हैं if the supplement of an angle is two third of it itself, अगर एक एंगल का सप्लीमेंट टू थर्ड है उस एंगल के, तो एंगल भी डिटरमाइन करो और उसका सप्लीमेंट भी डिटरमाइन करो। ठीक है, तो पहली बात फिर वही, एंगल को मैंने एक्स माना और उसका सप्लीमेंट निकाल लिया मैंने यहाँ, its supplement is equals to में हो जाएगा 180 माइनस एक्स। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या कह रहा है कि जो सप्लीमेंट है वो टू थर्ड है एंगल के, तो सप्लीमेंट वाला एंगल मैंने यहाँ लिखा, टू थर्ड जो एंगल था वो यहाँ लिख दिया। ठीक है, 180 is equals to two by three x plus का यहाँ एक्स हो गया, कुछ नहीं है तो वन लगाया, बेस सेम करने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में। ठीक है, तो ये हो गया मेरा थ्री एक्स अपॉन में three, one eighty is equals to में यहाँ आ गया फाइव एक्स अपॉन में थ्री। अब वन एटी इंटू में थ्री अपॉन में फाइव इज इक्वल्स टू में एक्स हो गया। क्लियर है ना यहाँ तक? अब आप कट कर सकते हो, अगर मैं इसको इससे कट करूँ तो फाइव थ्री जब फिफ्टीन थर्टी सिक्स आ रहे हैं, थर्टी सिक्स को मैं क्या करती हूँ थ्री से इंटू कर देती हूँ, तो थ्री सिक्स जो एटीन, थ्री थ्री जो नाइन और plus one ten, one zero eight आ गया। ये तो एंगल आ गया। इसका सप्लीमेंट की बात करूँ तो its supplement is equals to one eighty minus one zero eight degree, क्योंकि माइनस ही तो करना पड़ेगा। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, यहाँ पर टू आ जाएगा और यहाँ सेवन सेवेंटी टू डिग्री आपका आंसर। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, an angle is 14 degree more than its complementary angle, what is its measure. कह रहे हैं एक एंगल 14 डिग्री ज़्यादा है अपने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के, तो बताओ एंगल क्या होगा। तो लेट करते हैं angle is equals to x होगा, तो इट्स कॉम्प्लीमेंट कितना हो जाएगा। देख रहे हो ना सारे क्वेश्चन सप्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट पे ही बेस्ड है इस एक्सरसाइज में, है ना। तो ये कंसेप्ट आपका अच्छे से क्लियर होना चाहिए। अब वो कह रहा था जो एंगल है वो क्या है, 14 डिग्री ज़्यादा है अपने कॉम्प्लीमेंट एंगल के। क्लियर? तो ये एक्स मैं इधर ले आती हूँ और इन दोनों को यहाँ प्लस कर देती हूँ, तो 104, तो two x is equals to one zero four, x कितना आ जाएगा 104 डिवाइडेड बाय टू, तो एक्स आ गया 52 डिग्री। इसके कॉम्प्लीमेंट की बात करूँ तो its complement is equals to 90 minus 52, तो आंसर आ जाएगा 38 डिग्री। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 पे आते हैं। यहाँ कह रहे हैं the measure of an angle is twice the measure of its supplementary angle, find the measure. Again angle let करना पड़ेगा क्योंकि आपको कह रहा है जो एंगल का मेजर है वो ट्वाइस है उसके सप्लीमेंट्री एंगल के, तो एंगल एक्स है तो इसका सप्लीमेंट्री एंगल क्या होगा आपके पास यहाँ पर 180 माइनस एक्स, ठीक है, ये 180 लिखा है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो आपसे क्या कह रहा है, जो एंगल है ना वो क्या है, ट्वाइस है अपने सप्लीमेंट्री एंगल के, तो ट्वाइस कर दिया, तो ये एक्स ऐसी ही है, यहाँ पर 360 हो गया माइनस का 2x हो गया, तो ये हो गया x प्लस का 2x is equals to में 360, तो यहाँ आ गया 3x is equals to में 360, x की वैल्यू आ जाएगी 360 divided by 3, x is equals to में आ गया 120 डिग्री। अगर इसके सप्लीमेंट की बात करूँ, its supplement is equals to 180 minus का 120, तो वो आ जाएगा 60 डिग्री। क्लियर। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। कह रहे हैं if the complement of an angle is equal to the supplement of the thrice of it. अब कॉम्प्लीमेंट और सप्लीमेंट एक साथ है यहाँ पर, find the measure of the angle. कह रहे हैं जो कॉम्प्लीमेंट है एक एंगल का वो किसके इक्वल है, उसके सप्लीमेंट के थ्राइस के इक्वल है। ठीक है, तो वो एंगल बताओ। सबसे पहली बात लेट किया, let angle is equals to x, तो इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, its complement is equals to में 90 माइनस एक्स, और इसी का अगर मैं सप्लीमेंट देखूं तो वो क्या होगा, its supplement is equals to में 180 माइनस का एक्स। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपसे क्या कह रहा है कि जो कॉम्प्लीमेंट है ना वो क्या है, किसके इक्वल है, कॉम्प्लीमेंट ये है वो किसके इक्वल है, थ्राइज है किसके, सप्लीमेंट के, 180 माइनस एक्स के। ठीक है, कह रहे हैं ना thrice of supplement equal to the supplement of the thrice of it. Clear. देखो यहाँ एक चीज देखो, यहाँ कह रहे हैं supplement of the thrice of it, मतलब जो सप्लीमेंट है ना वो पूरे, और जो थ्राइस करना है वो पूरे का नहीं करना है हमारे को, यहाँ पर ये नहीं करना है। थ्राइस ऑफ इट मतलब वो उस एंगल का थ्राइस करना है, तो एंगल तो मेरे पास एक्स है ना, तो इसका थ्राइस करना है।
क्लियर? तो ये हो गया 90 minus x is equals to में 180 माइनस का 3x। मैंने क्या किया, 90 माइनस यहाँ पर 180 कर दिया, यहाँ आ गया माइनस का 3x प्लस का x, तो ये आ गया माइनस का 90 डिग्री और यहाँ आ गया माइनस का 2x, ये कट हो गया, तो x मेरे पास यहाँ पर आ गया 45 डिग्री। मुझे क्या करना था, मेजर ऑफ द एंगल निकालना था, तो मेरा आ गया यहाँ पर, तो आप लिख सकते हो required angle is equals to में 45 डिग्री। तो ये एक यहाँ पर नया पॉइंट था। तो आपसे यहाँ पर क्या कह रहा था, if the complement of an angle is equal to the supplement of thrice of it. Of it का मतलब है थ्राइज ऑफ एंगल, एंगल का थ्राइज करना है आपको सिर्फ। क्लियर है? चलिए अभी एक और क्वेश्चन रह गया, फिर हमारी एक्सरसाइज 10.1 कंप्लीट हो जाएगी। तो अगर हम यहाँ पर देखें, कह रहा है फोर्टीन क्वेश्चन में, if the supplement of an angle is 3 time its complement find the angle. कह रहा है अगर एक सप्लीमेंट, एंगल का सप्लीमेंट वो 3 गुना है उसके कॉम्प्लीमेंट के, तो एंगल बताओ। अगेन एंगल तो आपको लेट करना पड़ेगा, let angle is equal to x, its supplement, अगर इसकी बात करूँ मैं यहाँ, its supplement is equals to 180 minus x, और इट्स कॉम्प्लीमेंट, अगर कॉम्प्लीमेंट की बात करूँ मैं यहाँ पर, इज इक्वल्स टू में 90 माइनस एक्स। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वो क्या कह रहा है यहाँ पर कि जो सप्लीमेंट है तो मतलब 180 माइनस एक्स है, वो 3 गुना है कॉम्प्लीमेंट के, और कुछ नहीं बोला, तो आप पूरे में थ्राइस करोगे आप, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास 270 माइनस का 3x हो गया, 180 माइनस का 270 इज इक्वल्स टू में माइनस का 3x प्लस का x, यहाँ आ गया माइनस का 2x। 180 में से आपको क्या करना है, 270 को माइनस करना है, तो माइनस का 90 आएगा, कट हो गया। x मेरे पास कितना आ गया, 45। आपको एंगल ही बताना था तो एंगल मेरा आ गया 45। आप यहाँ पर लिख सकते हो required angle is equals to में 45 डिग्री। क्लियर? ये थी हमारे पास एक्सरसाइज 10.1 जिसमें टोटल 14 क्वेश्चन थे, कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको एक्सरसाइज 10.2 कराऊंगी। इसमें आपको कहीं पर भी दिक्कत लगे आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.